पाकिस्तान CRICKET बोर्ड को लगने वाला है करोड़ों रुपए का चूना। BCCI सचिव Jay Shah के एक बयान से मच सकता है पाकिस्तान के अंदर हड़कंप। क्या है पूरा मामला बताएंगे इस वीडियो में, तो ऐसे में अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार, आप देख रहे हैं Sports Yaari और मेरा नाम है Akash Pandey. ICC CHAMPIONS TROPHY 2025 अभी फिलहाल इसको लेकर कोई भी तस्वीर साफ नहीं है, लेकिन यह जरूर साफ है पाकिस्तान इसका होस्ट है, पाकिस्तान CRICKET बोर्ड के पास इसकी होस्टिंग राइट्स है, जिसको लेकर पाकिस्तान CRICKET बोर्ड काफी ज्यादा एक्साइटेड भी है और यहां पर पाकिस्तान जो है CHAMPIONS TROPHY आयोजन को लेकर काफी ज्यादा तैयारियों में लगा हुआ है। लेकिन हाल फिलहाल में BCCI के सेक्रेटरी Jay Shah ने एक स्टेटमेंट दिया है और उस एक स्टेटमेंट के बाद ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में पाकिस्तान CRICKET बोर्ड को एक बहुत बड़ा झटका लगने वाला है। तो सबसे पहले BCCI सेक्रेटरी Jay Shah का वो बयान आपको दिखा देते हैं कि उन्होंने CHAMPIONS TROPHY में इंडिया के पार्टिसिपेशन के ऊपर क्या कुछ कहा है। Jay Shah ने कहा वहां पर, no decision has been finalised yet, no stands as of now, we will cross the bridge when it comes. यानी कि BCCI के अंदर अभी भी CHAMPIONS TROPHY में पार्टिसिपेशन को लेकर कोई भी बातचीत नहीं हुई है, कोई डिसीजन नहीं लिया गया है, यहां पर कोई स्टैंड अभी क्लियर नहीं है। तभी यहां पर भारत पाकिस्तान के लिए रवाना होगा जब समय आएगा, और यह समय तभी आ सकता है जब भारतीय सरकार यहां से अनुमति देगी। यानी अभी फिलहाल जिस तरीके से चीजें चल रही है, जो क्रॉस बॉर्डर टेंशन चल रही है, उसके हिसाब से तो नहीं लगता है कि यहां पर BCCI या फिर इंडियन गवर्नमेंट भारतीय CRICKET टीम को पाकिस्तान जाने की अनुमति देने वाली है। तो अगर ऐसा होता है कि भारत पाकिस्तान के लिए रवाना नहीं होता है और CHAMPIONS TROPHY खेलने नहीं जाता है, तो इसके बाद पाकिस्तान CRICKET बोर्ड को क्या कुछ झटका लग सकता है। और जो हमने आपको पहले बताया कि पाकिस्तान CRICKET बोर्ड को करोड़ों रुपए का चूना लगने वाला है, वो कैसे लगेगा, अब जरा उस पर बात कर लेते हैं। फिलहाल इस समय पर अगर देखा जाए तो पाकिस्तान जो है CHAMPIONS TROPHY के लिए तैयारी कर रहा है। तैयारी किस तरीके से कर रहा है? पाकिस्तान में मौजूद तीन स्टेडियम्स, कराची, लाहौर और इसके अलावा रावलपिंडी, तीन स्टेडियम की बात हो रही है जहां पर पाकिस्तान जो है वहां पर रिनोवेशंस का काम कर रहा है। पाकिस्तान CRICKET बोर्ड ने वहां पर तकरीबन एक स्टेडियम के ऊपर अगर आप हिसाब लगाएंगे तो 4.2 बिलियन रुपए खर्च करने वाला है। और अगर ये ओवरऑल आंकड़े की बात करें तो ये जाता है आपके लिए 12.80 बिलियन रुपए, लगभग लगभग 13 बिलियन रुपए का वहां पर एस्टिमेट जो है वो पाकिस्तान CRICKET बोर्ड ने यहां पर लगाया है स्टेडियम्स के को रिनोवेट करने के लिए। अब अगर आप देखोगे कि एक एक स्टेडियम के ऊपर करोड़ों रुपए, billions of billions of rupees वहां पर खर्च कर रही है पाकिस्तान CRICKET बोर्ड, जहां एक तरफ पाकिस्तान की इकोनॉमी तहस नहस होकर रह गई है, वहां पर PCB ने इतना खर्चा करने का अभी से सोच लिया है बिना कुछ सोचे समझे कि CHAMPIONS TROPHY का आखिरकार पूरा आयोजन पाकिस्तान में होने भी वाला है या नहीं, क्योंकि ICC ने अभी तक इस पर कोई तैयारी, कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं दी है। पाकिस्तान CRICKET बोर्ड के चीफ जो है मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने ICC को बोल दिया है कि आप BCCI को मनाइए क्योंकि हमारी कोई बातचीत नहीं हुई है इसको लेकर। BCCI ने आना है, BCCI ने नहीं आना है, ये ICC डिसाइड करेगा। ICC ने वहां पर एक्स्ट्रा बजट रखा हुआ है जो तकरीबन रिपोर्टेडली बताया जा रहा है कि 545 करोड़ का बजट ICC ने रखा हुआ है CHAMPIONS TROPHY होस्ट करने के लिए। अब या तो ये पूरा पाकिस्तान में हो या पाकिस्तान से बाहर हो या फिर हाइब्रिड मॉडल में हो, ICC ने इसका बजट तैयार कर लिया है। लेकिन अभी इस पर कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है कि पाकिस्तान में ही पूरा का पूरा CHAMPIONS TROPHY होना है। अब ऐसे में ये जो 5 बिलियन रुपए एक एक स्टेडियम के ऊपर जो खर्च किया जा रहा है, ये तो खटाई में जाएगा। अगर कहीं किसी तरीके से आने वाले टाइम में ICC ने यह फैसला ले लिया कि पूरा का पूरा टूर्नामेंट पाकिस्तान से हटकर कहीं यूएई में या फिर श्रीलंका में करवाया जाएगा, तो ये जो रिनोवेशन का कार्य चल रहा है पाकिस्तान के अंदर, इतनी प्रगति के साथ आप देख रहे हैं कि एक के बाद एक, एक के बाद एक पूरा रिनोवेशन का काम चल रहा है। अभी हाल फिलहाल में एक और रिपोर्ट आई थी जहां पर यह कहा गया है कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के बीच जो कराची में मुकाबला होने वाला है वो बिहाइंड क्लोज डोर होगा, वहां पर कोई भी स्पेक्टेटर्स अलाउड नहीं होंगे क्योंकि वहां पर रिनोवेशन का काम चल रहा है। तो इतनी तैयारी करने के बाद अगर पाकिस्तान के हाथ CHAMPIONS TROPHY की होस्टिंग ही नहीं लगी और वहां पर पूरा का पूरा कहीं टूर्नामेंट बाहर हो जाता है, तो फिर पाकिस्तान का ये जो बजट है ये तो पूरा डिसबैलेंस हो जाएगा। और जो हमने आपसे बात की कि करोड़ों रुपए का चूना लगने वाला है, वो इसी वजह से लगने वाला है। अगर ये हाइब्रिड मॉडल के ऊपर भी शिफ्ट होता है, अगर ये कहीं हाइब्रिड मॉडल के ऊपर भी शिफ्ट होता है, तो जो आप स्केड्यूल देख रहे हैं यहां पर कि पूरा का पूरा drafted schedule Pakistan CRICKET board ने ICC को सौंप रखी है, ये पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा। इसमें जितने भी इंडिया के मैचेस आप देख रहे हो जो इस समय पर लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में स्केड्यूल्ड है, ये चेंज होकर या तो यूएई में जाएगा या फिर श्रीलंका में जाएगा। यहां से भी पाकिस्तान CRICKET बोर्ड को नुकसान होने वाला है। अगर कहीं पूरा का पूरा टूर्नामेंट बाहर हो गया, जो ये पूरा खर्चा पाकिस्तान CRICKET बोर्ड वहां पर कर रही है, ये भी खटाई में जाएगा। अब ऐसे में क्या ये इतने पैसे खर्च करना पाकिस्तान CRICKET बोर्ड का अभी से जायज है? क्योंकि अभी तक इसको लेकर कोई भी तस्वीर साफ नहीं हुई है कि क्या इस CHAMPIONS TROPHY पाकिस्तान में होगा या नहीं होगा। लेकिन दोस्तों, आपके हिसाब से आपको क्या लगता है, ICC CHAMPIONS TROPHY 2025 का स्केड्यूल किस तरीके से रहेगा? ये टूर्नामेंट हाइब्रिड मॉडल में खेला जाएगा या फिर पूरा टूर्नामेंट पाकिस्तान से हटकर कहीं बाहर आयोजित कराया जाएगा? दीजिएगा हमें अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में। और पाकिस्तान के इस रिनोवेशन के ऊपर आपका क्या कहना है, बताइएगा हमें अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में। अभी के लिए मुझे दे दीजिए इजाजत। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा। अभी के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।